दोस्तो सब्सक्राइब करो 7 Star Tech को और साथ में इस घंटी बेल एकन को भी दबा दो ताकि आपको ऐसे वीडियो मिलती रहें बहुत बहुत स्वाइब है दोस्तो आप सभी का 7 Star Tech YouTube चैनल पर दोस्तो मेरा नाम है आशिश पांडेया और आज मैं दोस्तो आपको बताऊँगा कि अगर आपका कोई भी डेटा आप से गलती से डिलीड हुआ है या फिर बाइडिफॉल्ट डिलीड हुआ है पर्मानेंट लि वीडियो हो या कोई भी डेटा होगो आप उसको रिखाभर कर पाएंगे दोस्तो alors आएए दोस्तो मैं आपको कंप्योटर पर करके बताता हूँ कि आपको इसको रिक वर कैसे करना है यह डेटा रिक cookies की ऑफिश वेबससाइट है और दोस्तो इस वेबसाइट का लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है तो आपको इसको कहीं पर ढूंडने और सर्च करने की जोत नहीं है आईए मैं आपको करके दिखाता हूँ चलिए सबसे पहले आप यहाँ पर फ्री पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लिजेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों फ्री में आपको क्या-क्या मिलता है आप अपना कोई भी लॉश्ट डेटा यहाँ पर रिकवर कर सकते हैं 2GB तक आपको फ्री मिलना है साथी में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी भी टाइप का डेटा हो चाहे वो फोटो, डॉक्मेंट, वीडियो, आडियो, इमेल हो वो सब आप रिकवर कर सकते हैं साथी में दोस्तों hard drive हो या फिर SSD यानि कि solid straight drive या फिर USB दोस्तों कोई भी आपका pen drive वगरा हो सारे डेटा को आप यहाँ पर रिकवर कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको pro version की जरूरत पड़ती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप इसको upgrade कर सकते हैं तो मेरे link पर click करके अगर आप यहाँ पर आएंगे दोस्तों तो आपको 50% off मिल जाएगा तो एक बार आप check जरूर कीजिएगा और साथी में यह free में download करके आप दोस्तों अपना कोई भी normal data दोस्तों recover कर सकते हैं चलिए मैंने इसको install कर लिया है मैं आपको करके दिखाता हूँ कि आपको कैसे अपना data recover करना है तो सबसे पहले चलिए मैं यहाँ पर एक आपके लिए folder बना देता हूँ यह देखिए test और इस folder को मैंने यहाँ पर बनाया है और चलिए दोस्तों मैं इनके नाम ऐसे रख देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो तो ये देखिए मैं इसका नाम रख देता हूँ चलिए आशिश रख देते हैं हम यहाँ पर और इस पर एंटर मारता हूँ तो आप देख सकते हैं आशिश 12345 अब इन फाइल्स को च देख सकते हैं डिलीट कर दिया है तो रिसाइकल बिंद से दोस्तों वो डिलीट हो चुके हैं आप चलिए मैं इसको यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको मैं खोलता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों यह खुल चुका है और जब यह दोस्तों खुल जाए तो यहाँ पर आपको scan करना होगा और scan करने के बाद यह दोस्तों हमारी पूरी drive को scan करेगा और यहां से delete हमारा data निकालेगा तो आप देख सकते हैं अभी यह ढूंड के निकाल देगा तो उसके बाद दोस्तों जब देख सकते हैं यहां पर quick scan complete हो जाए तब आपको दोस्तों यहां पर देखना है quick scan का result तो यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने यहां पर graphic मतलब photos को select किया है अगर आप photos को ना भी करें तो आपका फिर भी सारा data जितना भी आपने अभी delete किया है तो आप यहां पर देख सकते हैं तो जब दोस्तों आप यहाँ पर आएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने जो यह सारी फोटो डिलीड मारी थी दोस्तों यहाँ पर आ चुकी है और चलिए मैं इसको रिकवर करके देखता हूं तो यहाँ पर चलिए मैं इसको रिकवर कर लेता हूं तो यहाँ पर असानी से recover हो गई तो यह काफी अच्छा software है अगर आप देखें आपका मतलब कोई पुराना data खोया है जैसे आप अगर deep scan करेंगे जो कि मैंने अभी pause कर दिया जिसमें time लगेगा तो जब आप दोस्तों deep scan करते हैं तो यहां पर आपका बहुत पुराना पुराना मतलब कितना फोटो दोस्तों मैंने January 2017 में delete मारी थी और वैसे ही छे फरवरी 17 की तो ऐसे ही दोस्तों यह काफी पुराना data भी आपका recover कर लेगा जो इसे मिल जाता है तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपके काम जलूर आई होगी और अगर यह आपके काम आई है तो इसको like जल लीड हो गया था क्योंकि इससे आप पुराना data भी recover कर सकते हैं तो thank you दोस्तों यह वीडियो देखने के लिए